हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टू द पॉइंट के एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के सेशंस में। पिछले दो चैप्टर्स में हमने बायोडाइवर्सिटी और इंडियन बायोडाइवर्सिटी के बारे में बात किया और हमने देखा कि बायोडाइवर्सिटी का सस्टेन होना कितना ज़रूरी है एनवायरनमेंट के सस्टेन होने के लिए। और हमने थोड़ा बहुत ये भी जाना कि बहुत से थ्रेट हैं इन बायोडाइवर्सिटी को लेकर। तो ज़ाहिर सी बात है कि दुनिया भर में अलग अलग कंट्रीज़ ने और इंटरनेशनल कन्वेंशंस वगैरह भी हैं जो इस वाइल्ड लाइफ को फ्लोरा और फोना दोनों को बचाने की कोशिश करते हैं। तो इंडिया ने सबसे पहला कॉन्क्रीट स्टेप जो है वो 1972 में लिया हुआ था through wild life protection act. तो दरअसल जानने की कोशिश करते हैं कि इस वाइल्ड लाइफ Protection Act में शेड्यूल एनिमल्स क्या होते हैं। अपने न्यूज़पेपर्स वगैरह में भी देखे होंगे कि शेड्यूल वन एनिमल है, शेड्यूल थ्री एनिमल है, प्रोटेक्टेड एनिमल है। तो ये दरअसल लिस्ट होती क्या है, इन सभी के बारे में आज का हमारा चैप्टर। तो आइए शुरू करते हैं। Wildlife Protection Act of 1972 consists of six scheduled lists which give varying degree of protection. तो सबसे पहली बार इस सीरियस थ्रेट को रिकॉग्नाइज किया हुआ था कि ज़ाहिर सी बात है कि इंडिया में बायोडाइवर्सिटी बहुत अच्छी है, बहुत ही रिच है। तो उस बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए सबसे पहले चाहिए कि हम इन एक्सॉटिक स्पीशीज़ को, इन वाइल्ड लाइफ को जो है बचाएँ। तो वाइल्ड लाइफ Protection Act जो है वो डील करता है इन्हीं वाइल्ड लाइफ के बहुत प्लांट्स और एनिमल्स के बचाने के लिए, उनमें इलीगल ट्रेड, पोचिंग, स्मगलिंग वगैरह के इशू से जो है डील करने के लिए। तो इसमें छः अलग अलग स्केड्यूल्स हमें दिए गए हैं। तो छः अलग अलग स्केड्यूल्स में जितने भी एनिमल और प्लांट वेराइटी हमें देखने को मिलते हैं उन्हें स्केड्यूल किए जाते हैं। तो उस स्केड्यूल में, जिस स्केड्यूल में जिस एनिमल का नाम है तो उन्हें अलग अलग लेवल ऑफ प्रोटेक्शन जो है दिया जाता है। और अगर किसी भी शेड्यूल एनिमल से जो है आप हार्म पहुंचाएंगे आप या फिर आप उसे हंटिंग वगैरह करके मारेंगे तो जो है आपको जाहिर सी बात है कि इम्प्रिजनमेंट भी दी जा सकती है, फाइन वगैरह भी दिया जा सकता है, बेस्ड ऑन कि किस एनिमल को आपने हार्म पहुंचाया है या फिर पोचिंग की है या फिर इलीगल ट्रेड किया हुआ है या फिर हंट डाउन आपने किया हुआ है और किस स्केड्यूल का जो है वो हिस्सा है। Poaching, smuggling and illegal trade of animals listed schedule one to four are prohibited. तो क्लियरली शेड्यूल वन से फोर तक जो कोई भी एनिमल्स है उन सभी में जो है किसी भी तरीके का पोचिंग, स्मगलिंग, इलीगल ट्रेड जो है वो प्रोहिबिट किया गया है। तो आइए ऑन एंड ब्रीफ ये सभी शेड्यूल एनिमल्स के बारे में थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला schedule one and part two of schedule. Animals listed in schedule one and part two of schedule two have absolute protection. Offences under these are prescribed the highest penalties. इस शेड्यूल वन और part two of schedule two में ऑन एन ऑन ब्रीफ अगर हम कह सकें तो शेड्यूल वन और शेड्यूल टू में जो कोई भी जानवरों के नाम लिस्ट करते हैं central government of course state government उन्हें रिकमेंड करती है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जिस किसी भी जानवर का नाम इसे शेड्यूल वन और शेड्यूल टू में लाती है उन्हें एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन दिया जाता है। किसी भी तरीके का छेड़खानी इंसान जो है उस जानवर के साथ नहीं कर सकते, उसमें ट्रेड नहीं कर सकते, उसे पोचिंग, हंट वगैरह कुछ भी नहीं कर सकते। हाईएस्ट पेनल्टी दी जाएगी, इम्प्रिजनमेंट, फाइन वगैरह भी दिए जाएंगे। बहुत गहरे मुकदमे, नॉन कॉग्निजेबल असेंट यानी कि आपको बेल भी जो है वो नहीं मिलेगी इस तरीके के ऑफेंसेस में। तो शेड्यूल वन और शेड्यूल टू बहुत ही पावरफुल होते हैं। Example of animal listed in schedule one are lion tailed macaque, rhinoceros, great Indian bustard. कई बार आप पढ़ते हैं, बहुत ही एक एक्सॉटिक स्पीशीज है जो राजस्थान में हमें देखने को मिलती है। Narcondam hornbill, Nicobar megapode, black buck etcetera. तो ये सभी जो है वो शेड्यूल वन में हमें पाए जाते हैं। Example of animal listed in schedule two are rhesus macaque, dhole, Bengal porcupine, king cobra, flying squirrel, Himalayan brown bear etcetera. तो ये सभी जानवर और भी हैं, मैंने बस चंद नाम लिए हैं। तो ये सभी जानवरों में किसी तरीके से अगर आप छेड़खानी करेंगे तो आप जो है हाईएस्ट पेनल्टी फेस करेंगे। Schedule three and schedule four, पहले तो दो हमने देखा जहां पर पूरी तरीके से उन्हें प्रोटेक्शन दी गई है। अब बाकी के schedule three and schedule four, animal listed in schedule three and schedule four are also protected but the penalties are lower compared to schedule one and part two of schedule two. वहां पर प्योरली प्रोटेक्टेड है, ये भी प्रोटेक्टेड है, लेकिन जो पेनल्टी आपको दी जाएगी वो थोड़ी बहुत कम दी जाएगी। Examples of animal listed in schedule three are hyena, hog deer, nilgai, goral, sponges, barking deer etcetera. Examples of animal listed in schedule four are mongoose, vulture etcetera. तो इन जानवरों को ट्रेड करने पर या फिर इन्हें हंट वगैरह करने पर जो है पेनल्टी थोड़ी बहुत कम पड़ेगी when compared with the animals which are listed in schedule one and schedule two. Schedule five, animal listed in schedule five are called vermin which can be hunted. तो थोड़े साल पहले अगर आपको याद हो तो हरियाणा के रीजन में नील गाय का बहुत ही प्रॉब्लम था। तो नील गाय जो थे वो ग्रुप्स में आते थे और बाजरे के खेत वगैरह बर्बाद करके चले जाते थे और फसल वगैरह का जो था वो बहुत ही हार्म होता था हरियाणा में। तो जाहिर सी बात थी कि कोर्ट ने ऑर्डर्स दिए हुए थे कि आप अपने प्रोटेक्शन के लिए, आपके खेतों के प्रोटेक्शन के लिए जो है उस जानवर को मार सकते हैं, हंट कर सकते हैं। तो उस तब जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने नील गाय को एक वर्मिन करार दिया हुआ था। तो इसी तरीके से वर्मिन यानी कि एक ऐसा जानवर जिसे आप हंट कर सकते हैं क्योंकि वो आपको, आपकी प्रॉपर्टी को एडवर्सली अफेक्ट कर रहा है और आपके उन्हें हंट करने से उनके पॉपुलेशन पर किसी भी तरीके का दबाव नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके के एक फिनोमेना को वर्मिन कहते हैं। तो आइए जानते हैं थोड़े बहुत। देखिए, ऐसा नहीं कि परमानेंटली उसे वर्मिन में ही रखा जाएगा, अगर ऐसा करेंगे तो लिटरली उसकी ब्रीड ही खत्म हो जाएगी। जब कभी भी उसका इशू जो है या फिर उससे जो थ्रेट मिलेगा वो कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली उसे वर्मिन कैटेगरी से हटाकर शेड्यूल थ्री या फिर शेड्यूल फोर में रखा जा सकता है। Mice, rat, common crow and flying fox आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसे दरअसल एक बैट है, फ्रूट ईटिंग बैट है, जिसे फ्लाइंग फॉक्स भी कहा जाता है, तो ये भी एक वर्मिन है। The list of animals only four number in schedule five are that is vermin. जैसे कि मैंने कहा कि नील गाय को ऐड किया गया थोड़े दिनों के लिए और उसके बाद में जो है उसे हटा दिया गया। तो इस तरीके से एज ऑफ now चार हैं ये वर्मिन कैटेगरी में जिसे आप हंट कर सकते हैं, जो कि शेड्यूल फाइव में हमें देखने को मिलेगा of wild life protection act 1972।
और आखिरी जो है वो लिस्ट है वो है schedule six, cultivation, collection, extraction, trade etcetera of plants. बाकी के जितने भी हमने देखे वो एनिमल से रिलेटेड थे। Schedule six specifically plant से, प्लांट से डील करता है। Of plants and its derivatives listed in schedule six are prohibited. इस लिस्ट में जिस किसी भी प्लांट का नाम या फिर उसके, उसके डेरिवेटिव यानी कि उससे पाए जाने वाले किसी भी प्रोडक्ट, फ्लावर वगैरह का नाम अगर लिस्ट हो तो आप ना ही उसे कल्टीवेट कर सकते हैं, ना ही उसे आप कलेक्ट कर सकते हैं। एक्सट्रैक्शन, ट्रेड वगैरह उससे कुछ भी आप नहीं कर सकते। यहाँ पर भी आपको, अ, कहीं ना कहीं स्ट्रिक्ट पेनल्टी ही पड़ेगी, क्योंकि this is something which is related with the floral protection. अ, तो चंद इंपॉर्टेंट, अ, जैसे कि प्लांट्स वगैरह और उसके डेरिवेटिव्स है। अ, रेड वांडा आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत सा एक, अ, प्लांट है, एक फ्लावर है। आप ना ही इसे कलेक्ट कर सकते हैं, कल्टीवेट कर सकते हैं, ये वाइल्ड में ही ज़्यादा पाया जाता है। अ, blue vanda, Kutch pitcher plant, Beddome's cycad and ladies slipper orchid are the list of plants listed in schedule six. तो ये चंद प्लांट्स का नाम जो है एज ऑफ now हमें शेड्यूल सिक्स में देखने को मिलेगा। ये थी चंद बातें आपको जाननी थी scheduled animals of wild life protection act 1972 के तहत। Thank you for watching my video.